jkbopee को लेके बहुत सारे बच्चों में कंफ्यूजन है कि नीट का एग्जाम और jkbopee का एग्जाम क्या अलग अलग एग्जाम है, क्या हम बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम के लिए नीट के द्वारा नहीं जा सकते क्या? jkbopee के लिए तैयारी किस तरीके से करनी है, ये सारी जानकारी जो है वो आपको यहाँ पे इस बैच के अंदर मिल जाएगी। अब अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो अभी वक्त है आपके पास में, आज से अपनी तैयारी को शुरू करिए। हेलो मेरे प्यारे सारे छोटे भाई बहनों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है Jay Academy के इस प्लेटफॉर्म पे। होपफुली आप सारे के सारे जम्मू कश्मीर से बिलोंग करते हो या फिर जम्मू कश्मीर में एडमिशन लेना चाहते हो। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको ये बता दूं, मैं डिस्कस करने वाला हूं आपके साथ में jkbopee द्वारा ऑर्गेनाइज किए जाने वाला बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम। क्या है बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम? सबसे पहले अगर बात की जाए तो मेडिकल फील्ड के अंदर एमबीबीएस के बाद में, यानी कि एमबीबीएस अगर आप नीट से क्वालिफाई करने हो, एडमिशन लेते हो, उसके बाद में कोई अच्छा कोर्स है, काफ़ी रेपुटेटेड कोर्स है, वो है हमारा बीएससी नर्सिंग का कोर्स। इस कोर्स के अंदर आपको एडमिशन लेने के लिए एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ता है जो हर स्टेट में अलग होता है। आपके जम्मू कश्मीर के अंदर भी एंट्रेंस एग्जाम होता है जो जो आपका jkbopee बोर्ड करवाता है। इस एंट्रेंस एग्जाम को कैसे क्लियर किया जाए, कैसे फॉर्म भरा जाए, क्या ये ऑनलाइन होता है, ऑफलाइन होता है, कहाँ एडमिशन मिलता है, गवर्नमेंट कॉलेज कितने हैं, कितनी सीटें हैं, किस तरीके से इसमें स्टडी की जाती है, क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, क्या एग्जाम में सवाल कैसे बनते हैं, किस कैसा पैटर्न है, कितने सवाल किस क्वेश्चन से आते हैं, क्या पढ़ना पड़ता है, इलेवेंथ पढ़ना पड़ता है, ट्वेल्थ पढ़ना पड़ता है, बहुत सारे तमाम क्वेश्चंस आपके माइंड में होंगे। इसी एक वीडियो के अंदर आपके सारे क्वेश्चंस का जवाब मैं आपको दे दूंगा। तो इस वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करके jkbopee पे आने वाली सारी अपडेट्स को पाने के लिए रेडी रहिएगा। तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताऊंगा एंट्रेंस एग्जाम की जो डेट है आपकी वो क्या आ रही है। तो सबसे पहले एंट्रेंस एग्जाम की जो डेट है वो आपकी 20 से 30 मई आ सकती है, क्योंकि अभी जो आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन में दिख रहा है 25 में, वो आपकी टेंटेटिव डेट है। यानी कि अब अगर नीट के साथ क्लैश नहीं होता है तो आपका जो एग्जाम डेट है वो या तो 2-3 दिन आगे या 2-3 दिन पीछे सरकाया जा सकता है। तो यानी 20 से 30 मई के आसपास आपकी जो डेडलाइन है वो तय हो चुकी है, यानी आपका एग्जाम 20 से 30 मई के आसपास होगा। अगर बात करें फॉर्म कब स्टार्ट होते हैं, तो जनरली इसके फॉर्म जो हैं वो आपके मार्च अप्रैल में स्टार्ट होते हैं। तो 26 मार्च से 10 अप्रैल के आसपास जो है इसके फॉर्म आपके स्टार्ट हो सकते हैं। ये सारे के सारे जो है वो टेंटेटिव है। जब भी कोई डेट फिक्स हो जाएगी तो आपको इस प्लेटफॉर्म पे यानी कि Jay Academy पे आपको बता दिया जाएगा। उसके बाद अगर बात की जाए क्या एग्जाम का syllabus है, यानी अगर आप jkbopee एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आप चाहते हो कि अच्छे से मैं इस पर एग्जाम को प्रिपेयर करके एक अच्छे गवर्नमेंट बीएससी नर्सिंग के कॉलेज में एडमिशन लूं, उसके लिए मुझे क्या पढ़ना पड़ेगा, तो ध्यान रखिए क्लास ट्वेल्थ के साथ साथ आपको क्लास इलेवेंथ पे बेस्ड आपका बोर्ड एग्जाम होता है। अब यहाँ पे आपको एनसीईआरटी फॉलो करनी होती है। इसमें ध्यान रखिएगा जो सीबीएसई का पैटर्न है, यानी जो आपके एनसीईआरटी सीबीएसई का पैटर्न है वो आपसे पूछा जाएगा। अब इंपॉर्टेंट चीज़ें न्यू क्या है इसमें, जो रिड्यूस syllabus है आपका, कुछ चैप्टर्स आप सभी को पता है हटा दिए गए, तो रिड्यूस या अपडेटेड जो syllabus है वही आपको पढ़ना है, वही आपके एंट्रेंस एग्जाम में आएगा। ये बात आपको ध्यान रखनी है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताऊं, इस पीडीएफ फाइल आपको जो भी आपके नोटिफिकेशंस हैं, जो भी आपकी क्लासेस हैं, क्योंकि Jay Academy आप लोगों के लिए इवनिंग के अंदर और मॉर्निंग के अंदर यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस भी लगाता है, तो आप उन क्लासेस को अटेंड करके अपनी तैयारी को और अच्छा कर सकते हैं। आपको ये पता चल जाएगा कि किस तरीके के क्वेश्चन आपके बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये पीडीएफ वगैरह आपको सारी की सारी यहाँ पे मिल जाती है। तो टेलीग्राम चैनल पे आप जरूर से ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि ये एकमात्र ऐसा ऑप्शन है आपके पास में जहां से आपको सारी इंफॉर्मेशन डे बाय डे अपडेट होती रहेगी। साथ ही साथ कई बार ऐसा होता है कि आप हमसे पर्सनली बात करना चाहते हो तो आप मुझसे बात कर सकते हो eight six one nine eight five zero five three two, इस नंबर पे आप कॉल करिए ताकि आपके जय भैया से आपकी बात हो पाए, तो आपके सारे डाउट्स जो है वो ऑन द स्पॉट रिजॉल्व हो जाते हैं। कई बार हम ऐसे परेशानी में फंस जाते हैं कि हमको चीज़ें मिल नहीं पाती या फिर प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिल पाती, तो वो गाइडेंस आपको यहाँ पे मेरे नंबर के द्वारा आपको मिल जाएगी। आगे अगर मैं बात करूँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लेके, तो कौन कौन से ऐसे मेरे छोटे भाई बहन हैं जो तैयारी कर सकते हैं। आप में से ऐसे बहुत सारे होंगे जो पेरेंट्स भी होंगे जो अपने बच्चों के लिए इस वीडियो को देख रहे होंगे। तो ये पर्टिकुलर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, अगर आप उसमें आते हैं, आप फॉलो करते हैं तो आप BSc nursing entrance exam JKBOPEE का दे सकते हैं। इलेवन ट्वेल्थ फिजिक्स केमिस्ट्री बायो आपकी आ रही है। एंट्रेंस एग्जाम में बात करें, आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा, यहाँ पे जो नोटिस करने वाली चीज़ है, आप ट्वेल्थ पास आउट होने चाहिए बायोलॉजी के साथ में। यहाँ बायोलॉजी जो है वो कंपलसरी है आपका। उसके बाद एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाते हैं, एंट्रेंस एग्जाम के द्वारा ही आप बीएससी नर्सिंग कर सकते हैं। आपकी एज लिमिट जो है उसके बारे में बात करें तो मिनिमम आपकी एज 17 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम आपकी जो एज है वो 35 साल होनी चाहिए। ये आपकी एज होनी चाहिए। अब 35 साल एज तो ठीक है, लेकिन मिनिमम एज के बारे में अगर बात की जाए तो 31 दिसंबर 2024 तक आप 17 साल के हो जाने चाहिए। यानी कि अगर मैं बात करूं आपकी डेट ऑफ बर्थ किसी भी मंथ किसी भी डेट पे 2007 के अंदर आ रही है तो आप एलिजिबल हैं, लेकिन अगर 2008 में 1 जनवरी भी आ रहा है तो आप एलिजिबल नहीं हैं। तो 2007 वाले सारे बच्चे जो है वो jkbopee के अंदर बीएससी नर्सिंग के एडमिशन में इस बार हिस्सा ले सकते हैं। साथ ही साथ आप डोमिसाइल कैंडिडेट होने चाहिए, यानी कि आपके पास में जम्मू कश्मीर का मूल निवास यानी डोमिसाइल होना चाहिए। ये सारी कैटेगरी अगर आप फॉलो करते हो तो आप आसानी से जम्मू कश्मीर के एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर सकते हो, उसका फॉर्म भर लगा सकते हैं।
एग्जाम का पैटर्न कैसा रहता है, कितने सवाल आते हैं, ऑनलाइन होता है, ऑफलाइन होता है, हिंदी में होगा, इंग्लिश में होगा, कितना टाइम मिलेगा हमको एग्जाम के लिए। तो फिजिक्स में आपके 60 क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, केमिस्ट्री में 60 क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर, और सेम बायोलॉजी में भी 60 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यानी कि आपके एडिशनल सब्जेक्ट जैसे कि आपका इंग्लिश हो गया, नर्सिंग एप्टीट्यूड हो गया, जीके हो गया, ये नहीं पूछे जाते हैं जम्मू कश्मीर के jkbopee के एंट्रेंस एग्जाम को लेकर। तो 180 नंबर हर सवाल एक नंबर का है, यानी 180 नंबर का आपको सवाल आता है। नेगेटिव मार्किंग आपको देखने को नहीं मिलती है। पेपर आपका ओनली एंड ओनली इंग्लिश में पूछा जाता है, ओएमआर पे आपको होगा, यानी कि ऑफलाइन होगा, ऑनलाइन पेपर नहीं होता है। अब टाइम ड्यूरेशन के बारे में बात करें, आपको एक सवाल के लिए एक मिनट मिलता है, यानी कि पूरा 180 मिनट मिलेंगे 180 सवालों के लिए, तो तीन घंटे का आपके पास में टाइम पीरियड है। तो कहीं ना कहीं हमको स्पीड और एक्यूरेसी चाहिए, यानी हमको ये चाहिए कि हम किस तरीके से चीज़ों को अडप्ट करें, चीज़ों को गेन करें, कैसे हम पढ़ाई करें ताकि हम एक मिनट में सवाल को पढ़ भी लें, सवाल को समझ भी लें और उसके बाद में सारी चीज़ों को कर भी पाएँ। और ये सारी चीज़ें आप कहाँ कर पाओगे? ये सारी चीज़ें आपको मिलेगी हमारे नए बैचेस के अंदर। ये नए बैचेस अभी फरवरी में स्टार्ट हुए हैं। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो आप इस बैचेस को ज्वाइन करके अपनी स्टडी को स्टार्ट कर सकते हो। अगर आप अभिभावक हैं, माता पिता हैं, पेरेंट्स हैं, तो आप अपने बच्चों के लिए इस वीडियो को देख रहे हो तो उनको भी इसकी सजेशन दे सकते हो। आप इस बैचेस को ज्वाइन कर सकते हो। नए बैचेस स्टार्ट हुए हैं आपके उम्मीद 2.0, जो कि सारी गर्ल्स के लिए है जो एम्स की तैयारी करना चाहती है, एंड साथ ही साथ स्टेट के लिए है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, 9 से 12 आपका क्लासेस है, 3 से 6 आपकी क्लासेस हैं। पावरफुल क्लासेस है ताकि आपका एंट्रेंस एग्जाम मिस ना हो, आप एंट्रेंस एग्जाम में बहुत अच्छा परफॉर्म करें। अगर आप इनको फॉलो करते हो, इनके नोट्स को, इनके डीपीपीज को, इनके एग्जाम्स को जो आपको पढ़ाए जा रहे हैं, वेल मैनर में पूरी टीम आपको पढ़ाती है ताकि आपका सिलेक्शन हमारे द्वारा हो, आपके सफलता आपके हाथ में हो। बस आपको ही वो मेहनत करनी है, हमारा गाइडेंस आपके साथ रहेगा। आपको एप्लीकेशन के अंदर जाना है, Jay academy for nursing application है, इसको इंस्टॉल करिए प्ले स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पे इंस्टॉल करके लॉगिन करिए, स्टोर पे जाइए, वहाँ बैचेस में इंस्टॉल करिए, अपनी स्टडी को स्टार्ट करिए। अब आप देख पा रहे हो फ्री फ्री का आपको ऑप्शन आ रहा है। ये आपके मॉक टेस्ट पेपर है, आप लॉगिन करके फ्री मटेरियल में जाके टेस्ट भी दे सकते हो। आपके jkbopee पे बेस्ड जो टेस्ट हैं वो भी आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। हंड्रेड क्वेश्चन है, twenty five, twenty five, twenty five, twenty five के सेगमेंट में आपसे क्वेश्चन यहाँ पे दिए गए हैं। ये सारी चीज़ों के साथ साथ आपको डेली क्लासेस, डीपीपी, नोट्स वगैरह सब कुछ मिलता है। अब सर जनरली आता है कि भैया इस कोर्स का प्राइस क्या है। इस कोर्स का प्राइस नौ सौ निन्यानवे बिल्कुल भी नहीं है आपका। ये कोर्स अभी आपके ऑफर जोन के अंदर है, आपको सिर्फ छह सौ निन्यानवे के अंदर कंप्लीट पूरा कोर्स मिल जाएगा। यानी कि सिर्फ छह सौ निन्यानवे रुपये में आप jkbopee की हर एक चीज़ को कवर कर पाओगे, जैसे कि आपकी क्लासेस हो, जैसे कि स्टडी मटेरियल हो, नोट्स हो, पीडीएफ फाइल्स हो, डीपीपी हो, क्रैश कोर्स हो, हर एक चीज़ आपको मात्र सात सौ रुपये के अंदर मिल रही है।
अब अगर मैं बात करूं कि सर कैसे क्या कॉलेजेस वगैरह हैं, तो आप देखिए कॉलेजेस के बारे में बात करें तो सीट्स आपके पास में कितनी हैं। आप देखेंगे यहाँ पे तेईस सौ अड़सठ सीट, यानी कि गवर्नमेंट और प्राइवेट को मिला के बीएससी नर्सिंग के लिए आपके पास करीब करीब दो हज़ार तीन सौ अड़सठ सीटें हैं। अब ये सीटें धीरे और इंक्रीज भी हो सकती है क्योंकि जम्मू कश्मीर में इस बार कम से कम तीन से चार नए कॉलेज खुलने का प्रावधान है, तो हो सकता है पॉसिबली इस बार खुल जाते हैं तो ये चीज़ें बढ़ सकती हैं। साथ ही साथ पैरामेडिकल कोर्सेज का भी सेम एंट्रेंस एग्जाम होता है, यानी कि इसी एंट्रेंस एग्जाम से आप पैरामेडिकल में, पैरा बायोटेक्नोलॉजी के अंदर और साथ ही साथ में आप बीएससी नर्सिंग में एंट्रेंस एग्जाम में एडमिशन ले सकते हैं। यहाँ गवर्नमेंट की सीट की बात करें तो करीब करीब सोलह सौ प्लस सीटें आपको देखने को मिलेगी। बीस से ज़्यादा गवर्नमेंट कॉलेज, यानी करीब करीब आपको यहाँ पे चार से पाँच मेडिकल और साथ ही साथ में पंद्रह के आसपास नर्सिंग कॉलेजेस मिलेंगे। इसमें कुछ कॉलेजेस जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ वुमेन्स के लिए, तो प्यारी बच्चियों के लिए, मेरी प्यारी बहनों के लिए बहुत अच्छा मौका है कि वो अपना सपना साकार कर सकती हैं, अपने परिवार को और ऊंचा उठा सकती है, उनको गौरवान्वित, उनको गर्व फील करवा सकती है कि देखो मैंने ये अचीवमेंट हासिल किया है और आप में वो दम, वो जुनून है कि आप कर सकते हो। इन गिने चुने कुछ महीनों के अंदर आप में वो पोटेंशियल है जो आप कर सकते हो, क्योंकि जो नए बैचेस शुरू हैं उनके अंदर बहुत पावरफुल क्लासेस है। अगर आप इनको ज्वाइन करके स्टडी स्टार्ट करते हो तो बहुत जल्दी ही आप अपने आप को एक अपने ड्रीम कॉलेज, अपने नर्सिंग कॉलेज के अंदर देखोगे। तो होपफुली इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ सारी जो प्रॉब्लम्स थी आपकी, आपके जो डाउट्स थे वो सेशन के अंदर मैंने क्लियर किए हैं। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में, अपने छोटे भाई बहनों के साथ में जरूर से शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। पढ़ते रहिए, stay blessed, stay happy and stay healthy.